नमस्कार दोस्तों, Teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे Central University of Punjab. यहाँ एक ह्यूज vacancy निकला है बहुत सारे डिपार्टमेंट में, जितने भी सारे डिपार्टमेंट है सारे के सारे डिपार्टमेंट में कॉन्ट्रैक्चुअल पोजीशन में एंड परमानेंट पोजीशन में बहुत सारे vacancy निकला है। तो चलिए चलते हैं उसका ऑफिशियल वेबसाइट में और वहां जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हम यहाँ teaching रिलेटेड सारे के सारे studies, competitive exams and jobs के बारे में डिस्कस करते हैं। तो जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए, फ्यूचर में जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो ये आप देख सकते हो, ये है Central University of Punjab का जो job पेज है dedicated to all this jobs. तो यहाँ देखिए आपको बहुत सारे नोटिफिकेशन आपको दिखाई देगा। शायद कुछ दिन पहले भी मैंने आपके साथ डिस्कस किया था। अभी जो लेटेस्ट जो नोटिफिकेशन आया है, मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हो जो पहला वाला नोटिफिकेशन यहाँ मेंशन किया गया है Central University Punjab recruitment notice, ये आया है 17 सितंबर को। ठीक है, यदि आपको हिंदी में एडवर्टाइजमेंट देखना है तो आप यहाँ क्लिक करके देख सकते हो, इंग्लिश में देखना है तो यहाँ क्लिक करके देख सकते हो, डिटेल डॉक्यूमेंट आपको देखना है तो यहाँ क्लिक करके देख सकते हो, link for the apply online, तो आपको अप्लाई करने के लिए यहाँ क्लिक करके आप देख सकते हो। ठीक इसी प्रकार पुराना भी बहुत सारा नोटिफिकेशन है जिसका डेट अभी तक है, आप चाहो तो इसको भी अप्लाई कर सकते हो। तो हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो पहला वाला हम ओपन कर लेते हैं, इसको मैं ऑलरेडी ओपन करके रखा हूँ। तो यह है इसका नोटिफिकेशन, शायद आपको दिख रहा होगा, मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। हाँ, तो अभी आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ मेंशन किया गया है हिंदी में मेंशन किया गया है कि online applications are invited for the following teaching and non-teaching position on purely temporary and contractual basis, assistant professor, guest faculty and Tally accounts expert. ये हो गया आपका हिंदी इंग्लिश में और ये है आपका हिंदी में। और इसको अप्लाई करने का जो लास्ट डेट है आप यहाँ देख सकते हैं, मेंशन किया गया 30/9/2021। ठीक है, तो ये नोटिफिकेशन क्या है हम इसको थोड़ा डिटेल्स में देखते हैं। यह है इसका डिपार्टमेंट जहां vacancy है, assistant professor computer science and technology में एक vacancy है ऑन रिजर्व में, एजुकेशन में vacancy है, लॉ में vacancy है, लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस में vacancy है। ठीक इसी प्रकार गेस्ट फैकल्टी का जो vacancy है ये है applied agriculture, applied agriculture food science and technology में, कंप्यूटर साइंस एंड टेक्नोलॉजी में, लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस में, ये गेस्ट फैकल्टी का vacancy है। बाकी राइट साइड में दिया गया है कौन कौन सा vacancy है, कौन सा कैटेगरी के लिए कितने vacancy है, ये भी मेंशन किया गया है, आप यहाँ से देख लेना। देन इसके लिए आपको सैलरी क्या मिलेगा, असिस्टेंट प्रोफेसर को सैलरी मिलेगा 64,500 करके, और जो गेस्ट फैकल्टी है उनको पर लेक्चर के हिसाब से 1500 रुपया करके मिलेगा और हर महीने में आपको 50,000 करके मिलेगा। ठीक है, तो इसको अप्लाई कैसे करना है, अप्लाई करने के लिए देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ जाकर आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो, link here for apply online, और नहीं तो यहाँ से भी आप देखिए लिंक दिया गया है, इसी लिंक के ऊपर आप क्लिक करके अप्लाई कर सकते हो। और इसके लिए आपको जो एप्लीकेशन फी देना पड़ेगा ये है आपका वन हंड्रेड रुपीज। ठीक है, और आपका अप्लाई करने का लास्ट डेट है 30/9/2021। बाकी कुछ छोटे मोटे इंस्ट्रक्शन यहाँ दिया गया है, ठीक है, और आप यहाँ से देख लेना। और इसका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है ये आपका यूजीसी के तरफ से जो भी है इसी को यहाँ फॉलो किया जाएगा। और यहाँ मेंशन किया गया है कि PhD degree shall be the mandatory, किसके लिए ना, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, ठीक है। And for the faculty position department of computer science and technology minimum eligibility condition will be as per the AICTE दो हज़ार नौ उन्नीस का जो रेगुलेशन है, तो इसको थोड़ा सा आप देख लेना, ठीक है। पीजी के बाद नेट गेट होना चाहिए और इसके साथ साथ पीएचडी भी होना चाहिए, वही चीज़ यहाँ मेंशन किया गया है, इसको आप देख लेना। इसका जो लिंक है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से जाकर इसको देख सकते हैं। यदि आप इंटरेस्टेड हो आप यहाँ अप्लाई भी कर सकते हो। इसके अलावा देखिए और भी दो पुराना नोटिफिकेशन है। यहाँ देखिए एक नोटिफिकेशन है सात सितंबर को आया था और इसका जो लास्ट डेट है अप्लाई करने का यह है इक्कीस दस दो हज़ार इक्कीस तक है, ठीक है। ठीक इसी प्रकार और एक नोटिफिकेशन आप यहाँ देख सकते हैं, ये भी सात सितंबर को आया था, इसका भी जो लास्ट डेट है अप्लाई करने का इक्कीस दस दो हज़ार इक्कीस, और जिसमें आपको ह्यूज, अ, vacancy मिलेगा। तो मैंने इसको ऑलरेडी ओपन करके रखा हूं, तो आप यहाँ देख सकते हो। देखिए ये है vacancy और ये सारे के सारे जो पोजीशन है ये परमानेंट पोजीशन है, ठीक है। और डिपार्टमेंट के हिसाब से आप यहाँ देख सकते हो professor, associate professor, assistant professor का जो vacancy है और पूरा डिटेल्स में यहाँ दिया गया है। आप सब्जेक्ट यहाँ देख सकते हो biochemistry, microbiology, pharma science and natural products, computational science, botany, computer technology, environmental technology, geography, geology, economics studies, then human genetics and molecular medicine, library information science, English, law, mass communication, media studies, performing and fine arts. तो इस प्रकार का यहाँ सारे के सारे दिया गया है, आप इसको देख लेना। यदि आप, आप पीएचडी किए हो और आप जॉब सर्च कर रहे हो तो आपके लिए एक बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। तो आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो। ये सारे के सारे परमानेंट जॉब है। और सैलरी के बारे में भी देखिए यहाँ मेंशन किया होगा शायद, हाँ यहाँ देखिए मेंशन किया गया हो। प्रोफेसर के लिए जो सैलरी मिलेगा one lakh forty four thousand two hundred करके मिलेगा, और जो एसोसिएट प्रोफेसर को मिलेगा one lakh thirty one thousand four hundred करके, और जो असिस्टेंट प्रोफेसर को मिलेगा fifty seven thousand seven hundred करके। ये सारे के सारे परमानेंट पोजीशन है। इसके अलावा और एक नोटिफिकेशन है, मैं इसको भी थोड़ा दिखा देता हूँ। इसका भी डेट अभी भी बाकी है, तो आप इसको देख सकते हो। ये देखिए ठीक इसी प्रकार ये भी vacancy है, ठीक है। तो यहाँ भी देखिए यहाँ जो दिया गया है डिपार्टमेंट, बाकी प्रोफेसर में कितना vacancy है, एसोसिएट प्रोफेसर में कितना vacancy है, असिस्टेंट प्रोफेसर में कितना vacancy है। डिपार्टमेंट आप यहाँ देख सकते हैं zoology, applied agriculture, then biochemistry, bio microbiology, pharma science, then pharmacology, computational science, mathematics, statistics, physics, botany, computer science and technology, geography, zoology, south central and Asian studies, history, economic studies, sociology, human genetics and molecular medicine, Hindi, library and information science, English, Punjabi, law, financial administration, mass comm, then media studies, performing and fine arts, then psychology, then physical education. तो इस प्रकार का बहुत सारे vacancy है, तो आपके लिए एक बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है, आप अप्लाई कीजिए और यदि हो गया तो बहुत अच्छा चीज़ है।
ऐसा मत सोचिए कि मैं यूपी से हूँ, बिहार से हूँ, मैं उड़ीसा से हूँ, इस प्रकार का स्टेट से हूँ तो मैं वहाँ कैसे जाऊँगा, अप्लाई करूँगा। पहले आप जॉब ले लीजिए, बाद में आप इसको चेंज भी कर सकते हो। आप परमानेंटली तीस चालीस साल तक आप वहाँ नहीं रहोगे, ठीक है। तो आप वहाँ पहले जॉब ले लीजिए, बाद में ट्रांसफ़र करना है या बाद में आपको आपके घर के नज़दीक यदि कहीं जॉब मिल जाता है तो आप कर सकते हो, परंतु आपके पास एक Central University का एक परमानेंट जॉब होगा तो बहुत अच्छा है, ठीक है। और ये सारे के सारे जो लिंक है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से जाकर इसको, अ, देख सकते हो, ठीक है। तो ये था इसका details. So thank you, all the best.